चलो भाई, बात करते हैं Bigg Boss 18 के आज के nomination special की। देखो, आज जो नॉमिनेशंस थे, उसके बारे में तो बाद में बात करेंगे। उससे पहले जो बात करनी है वो रजत, क्या किया है रजत ने आज? जी हाँ इसके बारे में बात करनी बहुत ज़रूरी है। अविनाश, ईशा, एलिस और विवियन, ये जो चार की चौकड़ी बनी हुई है, इस चौकड़ी को आज कहीं ना कहीं एक सबक मिला है रजत के ऐसा करने से। और कहीं ना कहीं अविनाश थोड़ा सा डाउन गया है, वो डर गया था, वो बड़े चौड़ में कह रहा था, मैं डरा नहीं हूँ, मैं डरा नहीं हूँ, फट नहीं रही है मेरी। लेकिन एक्चुअली अविनाश की फट रही थी। भाई रजत, देखो रजत ने रात को ही बोल दिया था कि मैं इसे सुबह बात करूँगा, इसे कोने में ले जाऊँगा, वहाँ दबोचूँगा इसे और फिर मैं इससे बात करूँगा, क्योंकि ऐसा सबक सिखाना बहुत ज़रूरी है। और रजत ने जो बोला भाई उसने किया सुबह सुबह। ये देखो, अब हम इसमें सही गलत पे अगर जाएँगे तो देखो Bigg Boss के घर में एक रूल है कि आप किसी के ऊपर हाथ नहीं उठा सकते। तो Bigg Boss रजत ने हाथ नहीं उठाया है, लेकिन हाँ वो चेस्ट से चेस्ट टकरा के और वो पीछे जो धक्का मारता हुआ गया है, अविनाश को बिल्कुल ले जाके गेट में चिपका दिया उसने, और वो बिल्कुल छोड़ नहीं रहा था। और भाई उसका गुस्सा एक्सट्रीम लेवल पे था, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा है कि ये जानबूझ के चाहत को परेशान कर रहे हैं। अब यहाँ देखो, चाहत को अगर वो परेशान कर रहे हैं तो इसमें भी मैं ये समझती हूँ कि चाहत ने विवियन के साथ उसकी एक अलग तरीके की नोकझोंक है जो हम डे वन से देख रहे हैं। कई बारी हमें विवियन सही लगता है, कई बारी हमें चाहत सही लगती है। अविनाश के साथ उसका चल ही रहा है कंटिन्यू। जब वो पानी वाला मैटर हुआ था वहाँ भी चाहत पानी नहीं डालना चाहिए था, बाकी चाहत ने जो किया वो सही था। तो जब इनका टर्न आएगा, जब इनकी बारी आएगी कि विवियन अविनाश की बारी आएगी, तो ये तो बदला लेंगे ही। तो ये बस वही वाला रिवेंज लेने की ट्राई कर रहे थे। और विवियन देखो, मैंने कल के भी अपने रिव्यू में कहा था कि विवियन बड़ी शांति से अपना बर्तन जब धो रहा था तो वो जानबूझ के बर्तन थोड़े ज़्यादा आवाज़ हो रहे थे, ये हम सबने देखा। लेकिन वहाँ जब पकड़ पकड़ा गया तो वो अविनाश पकड़ा गया, क्योंकि अविनाश ही फ्रंट फुट पे आके सबसे लड़ने लगा, भिड़ने लगा, बातें करने लगा। लेकिन विवियन ने वहाँ पे एक शब्द भी नहीं बोला। आज सुबह भी आप सबने अगर देखा हो तो विवियन बिल्कुल साइड में था, उसने कुछ भी नहीं बोला। और अविनाश ही था जब चाहत गई उससे बात करने के लिए कि भाई तूने ये टेबल क्यों नहीं साफ किया। वहाँ पे अविनाश का कहना है कि भाई तूने रात को ही तो कहा था कि मत साफ कर, मैं Bigg Boss से बोल दूंगी कि इसने टेबल नहीं साफ किया तो मैंने इसलिए साफ नहीं किया। और वहाँ से जो रजत का एक पाइलअप था रात वाला, वो भी कंटिन्यू चले आ रहा था।
तो वो सारी चीज़ों ने इस तरीके से मोड़ लिया कि रजत फिर वहाँ पे अग्रेशन में गया। रजत ने आ, मैं ये नहीं कहूँगी कि रजत ने सही किया, लेकिन थोड़ा सा उसकी ज़रूरत थी अविनाश को, क्योंकि अविनाश को ऐसा लग रहा है ना कि वही घर में चीखम चिल्ली कर सकता है, वही सबसे लड़ सकता है, सबसे भिड़ सकता है। अविनाश थोड़ा सा कंट्रोल रखने की ज़रूरत है। हालांकि अविनाश भी वहाँ पे अपनी बात रख रहा था और ये बात, ये जो शो है ये बातों का ही शो है, यहाँ पे आप बातें कर सकते हो। ये हमने फिर देखा लास्ट में कि वो इंस्टिगेट भी कर रहा था रजत को, वो प्रोवोक भी कर रहा था अविनाश की आके वो हाथ उठा ले, जिस तरीके से वो उसके पास भी गया फिर कि क्या हो गया भाई, तू क्यों जा रहा है, आ जाना आ जाना, बात करते हैं। तो वो इंस्टिगेट भी कर रहा था और रजत को बाद में ये चीज़ रियलाइज़ भी हुई कि ये मुझे इंस्टिगेट कर रहा है और कहीं मेरा हाथ उठ गया। रजत ने बोला भी कि कहीं मेरा हाथ उठ गया भाई, तेरा तो कुछ नहीं जाएगा, मैं शो से बाहर चला जाऊंगा, और अभी रजत को शो में रहना है। तो आज लेकिन एक चीज़ मुझे सही लगी कि उसने एटलीस्ट स्टैंड तो लिया, वो मैं सही और गलत पे नहीं पढ़ूंगी, लेकिन स्टैंड तो लिया किसी ने किसी के लिए। नहीं तो इस घर में अभी तक हमने देखा है कि कोई किसी के लिए स्टैंड नहीं ले रहा है, सबको सिर्फ अपने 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 से मतलब है। तो ये वाली चीज़ हमें दिख रही थी। अच्छा, रजत और चाहत के बीच में एक थोड़ी नोक झोंक वाली चीज़ नज़र आती है, कभी ये दोस्त भी बन जाते हैं, कभी ये लड़ भी रहे होते हैं, तो वो वाली चीज़ भी हमें नज़र आती है। वहीं केवी जब सुबह उठते हैं तो केवी को ये सारा इंसिडेंस पता चलता है। अच्छा, मुझे ये एक बात समझ में नहीं आई, केवी रात में इतनी गहरी नींद में सो गए थे कि उनको पता ही नहीं चला कि रात में हुआ क्या, क्योंकि चीखम चिल्ली तो बहुत ज़्यादा हो रही थी, सारे उठ के आ गए थे बाहर, लेकिन केवी को पता नहीं चला। तो ये सारी चीज़ें केवी को जब सुबह पता चली तो केवी का एक अलग ही जोन था कि भाई ये तू क्या कर रहा है अविनाश, अगर तुझे ये सारी चीज़ें ही करनी है। और सबसे ज़्यादा बुरा उसको इस बात का लगा था कि अविनाश तो जो कर रहा है वो कर ही रहा है, विवियन क्यों कर रहा है? क्योंकि केवी को ऐसा लगता है कि विवियन उस ग्रुप में जाके, यानी कि अविनाश, ईसा और एलिस के साथ रह रह के वो भी उनके जैसा हो गया है। और कहीं ना कहीं ये चीज़ ठीक भी थी कि विवियन भी कर रहा था, वो बर्तन जो खटक रहे थे वो थोड़े ज़्यादा खटक रहे थे कल रात को, तो ये वाली चीज़ भी हमें देखने को मिली। और केवी ने, शिल्पा जी ने उनसे जब बात करने की कोशिश की विवियन से कि विवियन तुम क्यों आ, क्या कर रहे हो, तुम अगर मेंटरशिप तुमने अपने हाथ में ली हुई है तो तुम उसको पूरा निभाओ। वहाँ पे केवी कह रहा था कि नहीं ये कोई मेंटोर नहीं है, मुझे इससे बात करनी, मुझे इससे बात करनी। और वहाँ विवियन का था कि मुझे तेरे से कोई बात नहीं करनी। तो एक तरीके की ना देखो इनके बीच में भी अनबन नज़र आ रही है। विवियन कई बार उसको केरोसिन बोल चुका है, मिट्टी का तेल बोल चुका है, ननदवीर बोल चुका है, जो कि केवी ने खुद कहा कि भाई मैं तो ननदवीर हूँ क्योंकि मैं तो एक नाम से इंट्रोड्यूस हो ही चुका हूँ इस घर में।
तो ये वाली सारी चीज़ें भी हमें नज़र आई। वहाँ पे केवी रिएक्ट नहीं करता है, लेकिन आज उसको बुरा लगा था और जब Vivian ने उससे कहा कि नहीं मुझे तेरे से बात नहीं करनी, तब उसे ज़्यादा बुरा लगा कि भाई मैं तेरे से बात करने की ट्राई कर रहा हूँ और तू बात ही नहीं कर रहा है। और वहाँ पे उसने बोला कि भाई तेरी फैमिली देख रही है ना, तेरे को ये सब रियलाइज़ हो रहा है ना, तुम जो कर रहा है वो क्या कर रहा है। वहाँ पे Vivian बोलता है कि हाँ मुझे सब पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली हैं आज के एपिसोड में, जो कि मेरे हिसाब से केवी वर्सेस Vivian जो कि मेकर्स करना चाहते थे वो करने में वो कल कामयाब भी हो जाएंगे, क्योंकि कल जिस तरीके का टास्क है, जो राजमाता बनी हुई हैं शिल्पा शिरोडकर और दो राजकुमार बने हुए हैं Vivian और अ, क्या नाम है इनका, केवी, तो इनके बीच में जब मुकाबला होगा तो वो अब ये आमने सामने की लड़ाई हो जाएगी। मतलब केवी Vivian की बुराई करते हुए नजर आएंगे और Vivian केवी की बुराई करते हुए नजर आएंगे। तो Bigg Boss की जो चाल है वो बड़ी क्लियर होती हुई सी नजर आ रही है और कहीं ना कहीं शो Vivian वर्सेस केवी हो रहा है। ये Rajat Avinash लड़ तो रहे हैं। अविनाश आज रजत के ऐसा करने के बाद, यानी कि जब वो बिल्कुल चीज़ें हाथापाई पे आ गई थी, उसके बाद अविनाश थोड़ा सा शांत भी दिखा है, थोड़ा सा वो डाउन गया है। वो कितना भी कह ले कि मेरी नहीं फट रही, लेकिन वाकई में अविनाश की फटी तो है आज। अच्छा, केवी वहाँ पे गाली देता हुआ गया। अब देखो Bigg Boss बीप कर देते हैं और हम इतना समझ नहीं पाते हैं कि वो जब मुंह चलता है तो वो कौन सी गाली है, ठीक है ना, क्योंकि जो लोग गाली देते हैं मुझे लगता है वो ज़्यादा क्लियरली समझ जाते हैं, हम नहीं देते हैं तो हमें नहीं समझ में आता है। लेकिन गालियों का यूज़ भरपूर हो रहा है Bigg Boss के घर में और बीप होने की वजह से हमें नहीं समझ में आ रही है वो कौन सी गालियां हैं, तो हम उसके बारे में नहीं बात करेंगे। लेकिन गाली देना is not good thing, मैं ये ज़रूर कहूँगी। तो केवी को गाली तो नहीं ही देनी चाहिए, लेकिन केवी को भी पता है कि भाई हाथ तो उठा नहीं सकते, तो उसे लग रहा है कि वो गालियाँ ही देगा तो वो बड़ा सही लगेगा। एलिस ने वहाँ पे हालांकि एक मुद्दा बनाने की कोशिश की कि ये हमें गालियाँ दे रहा था, ये लड़की को कैसे गालियाँ दे सकता है, तो वो चीज़ भी हमें देखने को मिली। वहाँ केवी ने कहा अगर तुम्हें लगता है कि मैंने तुमको गाली दी है तो मैंने तुमको गाली नहीं दी है, और इस तरीके से उसने क्लियर भी की मैंने तुमको गाली नहीं दी है, लेकिन फिर भी अगर लगता है तो मैं उसका कुछ कर नहीं सकता। रजत भी वहाँ के पे क्लियर करता हुआ नजर आ रहा था कि एलिस उसने तुमको गाली नहीं दी है। अच्छा, आज एक तरीके से और ये जो टीम है, यानी कि तिकड़ी जो है ये एलिस, अविनाश और ईशा, ये टारगेट होती हुई सी नजर आई, क्योंकि आप देखो नॉमिनेशंस में भी ये तीनों ही निशाना बने हुए हैं और इन तीनों को ही निशाना बनाया गया है। हर किसी ने यही कहा है कि ईशा और एलिस सिर्फ और सिर्फ ऐसा लग रहा है कि अविनाश के लिए ही शो में आई हैं। जब देखो उसे डिफेंड करती रहती हैं, उसकी पॉइंट्स गिनवाती रहती हैं कि वो किस तरीके से सही है। तो ये वाली चीज़ भी हमें देखने को मिली है। वहीं चाहत के साथ लड़ाई में चाहत ने भी अविनाश को भर भर के जानवर कहा है, बदतमीज़ कहा है, तू और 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 तू तेरे जैसे इंसान पे थू है, ऐसा बोला है। तो चाहत भी अपने हिस्से की पूरी फुटेज दे रही है, ऐसा नहीं है कि चाहत बैक फुट पे खेल रही है, वो भी फ्रंट फुट पे खेल रही है। तो घर में देखो अगर कुछ लोग नज़र आ रहे हैं, उभर के सामने आ रहे हैं तो केवी है, विवियन है जो कि थोड़ा सा आज बैक फुट पे मुझे लग रहा था, क्योंकि कहीं ना कहीं विवियन को भी ये पता था कि मैंने किया तो जानबूझ के ही था, तो आज वो थोड़ा बैक फुट पे था, वो थोड़ा फ्रंट फुट पे नहीं आ रहा था। हालांकि उसको ये बात बुरी लगी केवी की कि ये बार बार मेरी फैमिली पे क्यों जाता है, कि मेरी फैमिली देख रही होगी, भाई मेरी फैमिली देख रही होगी, लेकिन विवियन को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई है। अब वो केवी को ताने भी मार रहा है, लेकिन केवी ने कहा कि भाई देखो बात करेंगे तो पूरी करेंगे, ये ताने मारने वाला बात नहीं करेंगे, बैठेंगे और बात करेंगे। तो ये वाली चीज़ें भी हमें नजर आई। हालांकि आज के एपिसोड में इनकी कोई बातचीत हुई नहीं है, तो ये सारी चीज़ें। अब नॉमिनेशंस की बात कर लेते हैं। देखो नॉमिनेशन डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है कि किसने किसको वोट दे के नॉमिनेट किया है। पहले मैं एक सेकेंड, सबसे पहले Bigg Boss आज जो करंट वाला टास्क करवाए थे, Bigg Boss ये करंट वाला टास्क जो आपने नॉमिनेशन कराया है, ये वाकई में Bigg Boss ही है या खतरों चल रहा है यहाँ पे? मतलब आप ट्रेनिंग दे रहे थे क्या इनको झटके की, करंट लगने की? तो ये चीज़ हमें देखने को मिली है कि Bigg Boss आज इन घर वालों को ट्रेनिंग दे रहे थे कि किस तरीके से इनको झटके लगे। सबसे पहले शहजादा जाते हैं, शहजादा को बुलाया जाता है जो कि बिना माइक के घूम रहे थे। शहजादा जाते हैं और वो एलिस को नॉमिनेट करते हैं, और जब वो नॉमिनेट करते हैं तो वो कहते हैं कि भाई इनका जो 90% गेम है वो सिर्फ और सिर्फ अविनाश है और कोई गेम नहीं है एलिस के पास, कोई मुद्दा नहीं। और ये देखो मुझे भी लगता है कि एलिस को थोड़ा सा फ्रंट फुट पे आना चाहिए। अविनाश के अलावा, ईशा के अलावा घर में बाकी भी लोग हैं, उनके साथ भी इंटरेक्ट करना चाहिए। ईशा वहीं बाकियों से भी बात कर लेती है, लेकिन एलिस नहीं बात कर रही होती है। तो एलिस को अगर जिस तरीके से Bigg Boss ने इंट्रोड्यूस करवाया था कि हमारी टॉप टू है एलिस, भैया हमें तो कहीं से भी टॉप टू नज़र नहीं आती हैं एलिस, है ना? तो ये वाली चीज़ है। वहीं शिल्पा जी को नॉमिनेट किया शहजादा ने और कहा कि ये दोनों तरफ से खेलती हैं। घर में वैसे तो दो गुट बन चुके हैं, लेकिन हमें जो नज़र आता है कि शिल्पा जी किसी एक गुट में नहीं है, कभी वो विवियन के पास चली जाती हैं, कभी केवी के पास चली जाती हैं, तो वो पूरी की पूरी ट्राई करती हैं कि वो दोनों गुट में रहें। तो ये भी चीज़ हम मान सकते हैं कि वो सभी के साथ बना के रहना चाहती हैं। अब देखो ये या तो उनकी स्ट्रेटेजी हो सकती है या फिर शिल्पा जी होंगी रियल में वैसी, ये भी हो सकता है। फिर श्रुतिका को बुलाया जाता है, श्रुतिका अविनाश को नॉमिनेट करती है और ये कहती है कि भाई वीकेंड के वार के बाद अविनाश में बहुत सारे चेंजेस आए हैं जो कि बहुत अच्छे हैं, लेकिन अविनाश को अगर किसी और को पावर मिल जाती है तो बड़ी प्रॉब्लम है उसको। वो चाहता है कि सिर्फ और सिर्फ पावर जो है वो मेरे ही हाथ में रहे, तो मैं इसीलिए उसको नॉमिनेट कर रही हूँ। और जो दूसरा था वो बड़ा शॉकिंग था, क्योंकि थोड़ी ही देर पहले शिल्पा और श्रुतिका दोनों बात करके आई थी कि जो भी हमारे बीच में चीज़ें हैं वो ठीक हैं, अब सॉर्ट आउट हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि शिल्पा क्लियरली उसको सॉरी बोलती हुई नजर आती हैं कि ठीक है भाई, अगर तुम्हें बुरा लगा है तो मैं उसके लिए सॉरी बोल रही हूँ। तो श्रुतिका ने शिल्पा को नॉमिनेट किया और अविनाश को नॉमिनेट किया और कहा कि हर जगह हर बात में घुस रही हैं शिल्पा जी, ऐसा श्रुतिका ने कहा कि हर बात में घुसती हैं ये और सभी से बना के रखने की कोशिश करती हैं, सेम शहजादा वाली चीज़ इन्होंने भी कही, श्रुतिका ने भी कही। फिर ईशा जाती हैं घर के अंदर और ईशा आरफीन को नॉमिनेट करती हैं और उनका कहना है कि भाई मुझे ये समझ में नहीं आ रहे हैं, क्योंकि ये जो है पहले मेरे बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे, लेकिन अभी इनके साथ मेरी इक्वेशन थोड़ी सी गड़बड़ चल रही है। वहीं वो फिर चाहत को नॉमिनेट करती हैं और कहती हैं कि इनका अपना कन्वीनियंस वाला गेम है, ये अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से चीज़ों को सही बताती हैं और अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से चीज़ों को गलत बताती हैं। तो ईशा और चाहत के बीच में प्रॉब्लम है, ये हमें तो कंटिन्यू नज़र आ ही रही है बात। वहीं शिल्पा जी जाती हैं नॉमिनेट करने के लिए और शिल्पा जाके शहजादा को नॉमिनेट करती हैं और कहती हैं कि भाई इसका घर के किसी भी मैटर में कोई इंटरेस्ट नहीं है, ये घर में है लेकिन ऐसा लगता है कि ये घर में है नहीं, तो इसको नॉमिनेट ही हो जाना चाहिए, इसको घर से बाहर जाना चाहिए। वहीं दूसरा नाम उनका एलिस होता है। उनका ये कहना है कि इनका जो कनेक्शन है वो सिर्फ और सिर्फ अविनाश के साथ है और अविनाश के साथ ही ये जो कनेक्शन है और वही प्रॉब्लम है, क्योंकि ये किसी और से बात नहीं कर पाती हैं। तो कहीं ना कहीं एक चीज़ आज बड़ी क्लियर हुई है ईशा और एलिस को लेकर के कि ये दोनों सिर्फ और सिर्फ अविनाश के लिए ही इस शो में है, ऐसा दिख रहा है। देखो वो दोस्ती भी हो सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी लगता है कि ये दोनों बड़ा सेफ प्ले कर रही हैं, क्योंकि हर बार जो विलन होता है, हर बार जो बुरा इंसान होता है वो अविनाश बन जाता है और ये दोनों सुमड़ी में निकल लेती हैं। ये चीज़ भी हमने नोटिस तो करी है। वहीं चाहत जाती हैं, चाहत जाके सबको पता है कि वो अविनाश को ही टारगेट करने वाली है। हालांकि वहाँ पे विवियन कहते हैं कि चाहत ध्यान से करियो नॉमिनेट, ध्यान दियो कि किसने क्या किया है तभी नॉमिनेट करियो। तो ऐसा Vivian बोल के भेजते हैं चाहत को, लेकिन चाहत जाके अविनाश को टारगेट करती हैं, नॉमिनेट करती हैं और कहती हैं भाई ये महान बनने की बहुत अच्छी कोशिश करता है, ये एक्टिंग बहुत अच्छी करता है और इसे लगता है कि ये ये भगवान है यहाँ पे, ये जो कहेगा बस वही होगा, तो ये कोई महान वहान नहीं है, ये बेकार है और ये यहाँ नहीं, ये कहीं भी रहने के लायक नहीं है, ऐसा कुछ चाहत ने बोला। फिर वो दूसरा टारगेट बनाती हैं चाहत ईशा को, क्योंकि ईशा ने भी चाहत को किया था, तो चाहत ने भी फिर ईशा को ही नॉमिनेट किया और कहा कि इनका कोई अपना ओपिनियन नहीं है, ये ऐसा लगता है कि अविनाश की असिस्टेंट हैं और।
इस घर में, इस गेम शो में ईशा का कोई अस्तित्व नहीं है अविनाश के बिना। तो ऐसा चाहत का कहना था और उन्होंने नॉमिनेट कर दिया। उसके बाद से एलिस जाती हैं, एलिस जाके शहजादा को नॉमिनेट करती हैं कि ये चिल्लाता है बिना मतलब का, दूसरों के मुद्दे में घुस जाता है, कब घुस जाता है पता ही नहीं चलता। तो इसलिए वो एलिस ईशा को शहजादे को नॉमिनेट करती हैं। केवी को नॉमिनेट करती हैं एलिस, दूसरा नॉमिनेशन उनका होता है, जहाँ पे वो ये कहती हैं कि आज ही का इंसिडेंट्स उठा लो कि ये हमें गालियाँ दे रहे थे और इनके पास गट्स भी नहीं है कि ये एक्सेप्ट करें इस बात को कि हाँ मैंने गालियाँ दी हैं, बल्कि ये तो कह रहे हैं कि नहीं नहीं, अगर, अगर तुम्हें लग रहा है मैंने तुमको दी है तो नहीं नहीं मैंने तुमको नहीं दी है, मैंने बाकियों को दी है। तो इनके अंदर गट्स नहीं है, ऐसा एलिस का कहना है। बग्गा जी जाते हैं, बग्गा जी जाके ईशा को नॉमिनेट करते हैं और वो कहते हैं कि ये बहुत सेफ़ प्ले कर रही हैं, अविनाश के कंधे पे बंदूक चला रही हैं। अच्छा ये चीज़ ना बहुत सारे लोगों ने घर में नोटिस की है कि ईशा और एलिस जो हैं वो अविनाश के कंधे पे बंदूक रख के चला रही हैं और वो बड़ा सेफ़ प्ले कर रही हैं, जो कि आज बग्गा जी ने भी कहा। अच्छा एक चीज़ और अगर आप सबने नोटिस करी हो तो बग्गा जी जो पिछले हफ़्ते तक सबके टारगेट पे थे, ये बात रजत ने भी कहा, इस हफ़्ते बग्गा जी को किसी एक बंदे ने भी, सिंगल बंदे ने भी टारगेट नहीं किया है। इसका मतलब आ, उसने ये कहा रजत ने कि भाई इसने खाना तो बराबर दिया है सभी को और इसीलिए इस बार वो टारगेट नहीं हुआ है। तो बग्गा जी ने ईशा को नॉमिनेट किया और फिर एलिस को नॉमिनेट किया। सेम दोनों की वही बात कि ये दोनों अविनाश के बिना कुछ भी नहीं है, ये जो भी करती हैं वो सब अविनाश के इर्द गिर्द ही घूम रहा होता है। रजत जाते हैं, रजत श्रुतिका को नॉमिनेट करते हैं और रजत का ये कहना था कि भैया इनकी जो हिंदी है जब ये लड़ रही होती हैं तब बिल्कुल बराबर निकलती है, लेकिन जब ये लड़ नहीं रही होती हैं, जब ये नॉर्मली बात कर रही होती हैं तो इनकी हिंदी टूटी फूटी बन जाती है, ये मुंह बना बना के बात करती हैं। तो ये कौन सी हिंदी है भाई तो कि जब तुम्हारा मन करता है तुम प्रॉपरली बोलते हो, जब नहीं मन करता है तब तुम टूटी फूटी बोलते हो। तो ये कन्वीनियंस वाली हिंदी है और ये बिना मतलब के मुद्दे में घुस जाती हैं और बरस पड़ती हैं वहाँ पे जाके। फिर दूसरा nomination Rajat Vivian का करते हैं और कहते हैं कि जब वो बर्तन वाला चीज़ हो रहा था जहाँ पे खूब शोर मचा और सारी चीज़ें हुई, जब बात विवियन के ऊपर आई तो विवियन ने बिल्कुल भी उस बात पे रिएक्ट नहीं किया, बिल्कुल चुप रहे, शांत रहे। और ये चीज़ तो देखिए हमने भी नोटिस करी है, क्योंकि आज जिस तरीके से रजत गुस्से में था वहाँ पे विवियन भी चाहता तो आ सकता था, लेकिन विवियन ने सोचा कि मैं क्यों ही आऊँ, तो विवियन ने कुछ बोला ही नहीं और विवियन सुमड़ी में निकल गया आज। ये चीज़ हमने नोटिस करी। वहीं अविनाश आते हैं और अविनाश आके अरफीन को नॉमिनेट करते हैं और कहते हैं कि भैया ये बहुत सेफ प्ले करते हैं अरफीन, और ये गैंग अप करके बुली कर रहे थे जब मैं जेल के अंदर था, मतलब शिल्पा, Karanveer, ये सारे मिलके जब इनको पोपट पोपट कह रहे थे तो ये उस वाले इंसिडेंट्स की बात कर रहे हैं अविनाश की। ये सारे मिलके मुझे बुली कर रहे थे और मैं इसीलिए इनको नॉमिनेट करता हूँ। और अविनाश का जो दूसरा nomination था वो था श्रुति का, और उसका ये कहना था कि जानबूझ के ये सबके बीच में आती है, इसका कोई मुद्दा नहीं होता, कोई मैटर नहीं होता और ये बीच में आके चिल्लम चिल्ली करने लग जाती है। फिर सारा आती हैं, सारा भी आके अविनाश को ही टारगेट करती हैं और ये कहती हैं कि भाई ये कॉन्स्टेंटली पोक करता है, ये हर दूसरे इंसान को कॉन्स्टेंटली पोक करता है, इसका सिर्फ और सिर्फ यही काम है, तो मैं चाहती हूँ कि ये घर से बेघर हो जाए। वहीं दूसरा nomination वो करती हैं ईशा का, जो कि बहुत अच्छी दोस्त है सारा की, उसके बावजूद भी आज वो ईशा को नॉमिनेट करती हैं और कहती हैं कि दोनों टीम दोनों टीम प्लेयर को, भाई ईशा और एलिस को अविनाश से थोड़ा सा अलग गेम खेलना चाहिए, ना कि जो गेम अविनाश खेल रहा है सेम सेम वही गेम वो भी खेले। उसके बाद अरफीन आते हैं, अरफीन श्रुतिका को नॉमिनेट करते हैं और ईशा को नॉमिनेट करते हैं। मतलब आज ईशा को कई लोगों ने नॉमिनेट किया है। करण आते हैं, वो एलिस को नॉमिनेट करते हैं और अविनाश को नॉमिनेट करते हैं। इनका कहना है करण का कि इसका जो ये है तो वैसे बहुत आलसी, इसका कोई अपना पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है और ये थोड़ी सी वीक भी है मेंटली, अगर इसे कुछ कह दो तो उसको दस बार क्लियर करती है। अविनाश को कहते हैं ये बदतमीज़ है, ये पुराने सीजन्स को घोल घोल के पी के आया हुआ है और इसको लगता है कि जो लोग चीखम चिल्ली करेंगे वही शो में आगे जाएंगे, तो बस ये इसीलिए करता है। Vivian आते हैं, Vivian करते हैं शहजादा को नॉमिनेट और कहते हैं कि भैया इसका रियलिटी से कोई लेना देना नहीं है और ये पता नहीं क्या कर रहा है शो के अंदर। श्रुतिका को नॉमिनेट करते हैं, कहते हैं भाई मेरा तो इसने मेरा इसने राइट छीना था, यानी कि nomination वाला, पिछले nomination वाला, कि मेरा राइट इसने छीना था और इसकी हिंदी जो है भैया बड़ी गड़बड़ है, ये जब लड़ती है तब तो बिल्कुल सही निकलती है और जब नहीं लड़ती है तब ये फिर बन बन के बोलती है और ये दिखाती है कि मुझे हिंदी नहीं आती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ये प्रॉपर हिंदी बोलती है। तो ऐसे में कुल मिला के जो नॉमिनेट होने वाले सदस्य हैं वो हैं अविनाश, शहजादा, श्रुतिका, एलिस, शिल्पा, ईशा और अरफीन। यानी कि जो लोग नॉमिनेट हुए हैं वो सात लोग नॉमिनेट हुए हैं इस बार। अविनाश कहीं नहीं जा रहा, श्रुतिका अभी तो नहीं जा रही, शिल्पा जी भी नहीं जा रही अभी, क्योंकि हमने सुना है कि शिल्पा जी को दस हफ्तों की एमजी मिली हुई है। ईशा भी नहीं कहीं जा रही, एलिस अभी नहीं जा रही, तो जाएगा कौन, अरफीन या शहजादा? तो अभी देखते हैं कौन जाता है, अरफीन जाते हैं या फिर शहजादा जाते हैं, क्योंकि शहजादा के पास भी ना अब रह नहीं गया है घर में कुछ करने को। अरफीन बहुत सही जा रहे थे, लेकिन अरफीन अभी बिल्कुल गायब से हो के नज़र आ रहे हैं। जब से सारा जेल के अंदर गए, जब से अरफीन जेल के अंदर गए उसके बाद से ही अरफीन का जो ग्राफ है वो धीरे धीरे नीचे की तरफ ही गया है, ऊपर उठने की जगह पे। हालांकि बीच में बहुत अच्छा कर रहे थे अरफीन। शहजादा जो वो नायरा से थोड़ी बहुत बातें करता था वो दिख जाता था और अब वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आता है क्योंकि नायरा शो से बाहर हो चुकी है। और आज आप सबने देखा भी कि लास्ट के टाइम पे जब शहजादा कुछ तो कंटेंट बनाने की कोशिश कर रहा था वो खाने वाले मैटर को लेकर के तो वहाँ पे श्रुतिका, चुम और केवी ने किस तरीके से उसको इग्नोर किया और कहा कि भैया हमें तुमसे बात नहीं करनी है, हमें तुमको फुटेज नहीं देनी है। और केवी ने कहा कि श्रुतिका तेरे जूते बहुत अच्छे लग रहे हैं। मतलब तुम ये देखो ना Bigg Boss के घर की जो हालत है वो कैसी है। अगर तुम किसी को नहीं पसंद कर रहे हो तो तुम उसको इस तरीके से इग्नोर कर दोगे कि वो बंदा अकेले बैठ के सोचेगा कि यार मैं यहाँ पे कर क्या रहा हूँ। और वही वाली हालत इस टाइम शहजादे की हुई है कि शहजादे के पास एक बंदा नहीं है जिससे वो बैठ के बात कर सके। कल हमने देखा था कि श्रुतिका और शहजादा दोनों बैठ के बातें कर रहे थे और आज वही श्रुतिका और शहजादा है कि श्रुतिका कह रही है, मैं तुझे फुटेज नहीं देना चाहती। तो ये है, ये Bigg Boss का घर। भाई टफ तो है ये, है ना? टफ तो है। अगर आपके रिश्ते नहीं है इस घर में तो बहुत टफ है। और वो शहजादे के साथ आज हमने देखा भी। तो ये रहा मेरे हिसाब से आज के एपिसोड का रिव्यू। और बाकी कल के एपिसोड में काफ़ी धमाका होने वाला है, क्योंकि कल के एपिसोड में Bigg Boss ने जो चाहा वो करके दिखाया, यानी कि केवी वर्सेस Vivian तो वो करा के ही रहेंगे। अच्छा एक और चीज़ मुझे ये बताओ, ये चा चुम और केवी के बीच में क्या वाकई में कुछ है क्या? क्योंकि आज जिस तरीके से उन्होंने दोनों ने वाइट वाइट कपड़े पहने थे और Bigg Boss मज़े भी ले रहे थे कि करण कपड़े तो बहुत सही लग रहे हैं, सफ़ेद सफ़ेद जूते, पैंट, बनियान सब सफ़ेद सफ़ेद, और चुम आपके भी सफ़ेद सफ़ेद बड़े। तो इनके बीच में वाकई में कुछ चल रहा है क्योंकि हमने देखा है चुम को कभी तो वो केवी की दाढ़ी कलर कर रही होती है, कभी वो केवी के पीठ में कुछ लगा रही होती है। आज जिस तरीके से वो केवी के बैग में पेन वगैरह है तो शायद बाम वगैरह लगा रही थी। फिर हमने कल भी कुछ देखा था, हाँ कल चंपी कर रही थी वो बालों में, तो वो कंटिन्यू केवी की सेवा सत्कार तो कर रही है। तो क्या वाकई में इनके बीच में कुछ चल रहा है? क्योंकि आज तो Bigg Boss भी छेड़ते हुए नजर है। हालांकि ये वाला सीन हमने तो नहीं देखा है, अगर आप में से किसी ने देखा हो तो प्लीज़ मुझे बता देना कि क्या वाकई में इनके बीच में कुछ चल रहा है या फिर ये Bigg Boss ऐसे ही छेड़ रहे थे इनको। बाकी Vivian और करण की जब बातचीत होगी तब पता लगेगा कि दोनों में प्रॉब्लम क्या। अच्छा, केवी ने आज ये भी कहा कि भैया ये कोई मेरा दोस्त वोस्त नहीं है, जो कहता है ना कि मैं, हम बचपन के यार हैं, मुश्किल से हम दस बारह बार मिले होंगे। ये वाला पॉइंट मैं कैसे भूल गई यार कि मुश्किल से हम दस दस बारह बार मिले होंगे, ये कोई मेरा दोस्त वोस्त नहीं है। अगर इसको दोस्ती निभानी है, दोस्ती रखनी है तो ढंग से रखे, ऐसे मत रखे मेरे साथ ये। तो ये वाली चीज़ भी बड़ी देखने और समझने वाली थी कि क्या इनके बीच की दोस्ती इतनी पक्की और इतनी गहरी है कि बिल्कुल टूटने की कगार पे आ गई है। भाई Vivian का कहना है कि भाई ये तो मेरा दोस्त है और ये इन हम दोनों की बातें इतनी सीक्रेट हैं कि ये सिर्फ हम दोनों को ही पता है और किसी को पता ही नहीं है। तो ये बड़ा दिलचस्प होगा कि ये फ्रेनेमी बनते हैं या एनिमी बनते हैं, कुछ तो बनेंगे ही।
ये हम जब कल का एपिसोड देखेंगे तो ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। तो चलिए, बाकी मैं मिलती हूँ आपको कल के एपिसोड में। आप लिखिएगा कि Rajat वर्सेस अविनाश में आपको कौन सही, कौन गलत लगता है। क्या रजत को जो रजत ने किया वो सही था या नहीं था? क्या चाहत ने जो किया, क्योंकि चाहत भी कह रही थी कंटिन्यू कि इसे तो थप्पड़ मारना चाहिए, एक थप्पड़ मारना चाहिए, वो क्या सही था? मुझे लगता है कि एक तो रजत वैसे ही गुस्से में था, इनके बीच में हीटेड आर्ग्यूमेंट चल रही थी और चाहत उधर से कंटिन्यू बोले जा रही इसे थप्पड़ मारना चाहिए। अगर मान लो एक थप्पड़ बजा ही दिया रजत ने अविनाश को, तो क्या क्या होगा? रजत शो से बाहर हो जाएगा। तो मुझे लगता है कि चाहत को वहाँ पे थोड़ा रुकना चाहिए था, लेकिन चाहत वहाँ पे रुकी नहीं, ये चीज़ हमने देखी। चलिए, बाकी मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखो।